आप सुन रहे हैं Radio City 91.1 मिरनाम मयंख्या और फिलाल हमारी बातचीत हो रही है सूरिपाल गंगवार सरसे जो की मैनेजिंग डिरेक्टर है मद्यानचल विद्यूत वित्रन निगम लिमिटेट से और हम बातचीत कर रहे हैं दो अमाउंट होती हैं एक बिफोर डिव डेट अगर आप भुक्तान कर देते हैं तो कुछ रिवेट मिलती है और आफ्टर डिव डेट उसका पेमेंट एक निश्यत अवधी तक आपको करने का समय दिया जाता है अगर जो लास्ट डिव डेट है उस तक आप भुक्तान नहीं करते हैं तो उस पर सरचार्ज यानि इंट्रेस्ट लेवी होना शुरू हो जाता है और ये पहले तीन महीनों तक 1.25% पर मंत के रेट से लगता है तीन महीनों के बाद ये जितनी भी बैलेंस अमाउंट है उस पर 2% पर मंत के हिसाब से ब्याज यानि सरचार्ज लगने लग कई लोगों को ये जानकारी नहीं होती है और ये सरचार्ज इखटा हो जाता है उनके बिलों में और फिर एक इस्तिती ऐसी आती है कि वो बढ़के इतनी अमाउंट उसकी हो जाती है कि वो लोग इसे अदा करने की इस्तिती में नहीं रहते हैं तो उनके बैनिफिट के पुरा ब्याज माफ हो जाए और इसके बाद वो एक नॉर्मल कंज्यूमर की तरह हर महीने अपना मासिक भुकतान करते रहें इस बार बहुत सिंपल है इसके अंदर रजिस्टर करना या इसका लाव लेना आपको एक मुष्ट भुकतान करना है तो रजिस्टरेशन की आवश् इसके लिए आप हमारी वेबसाइट www.upenergy.in मैं रिपीट कर रहा हूँ www.upenergy.in इस पर जाएं और वहाँ पर अपना जब भुकतान करने का प्रारम करेंगे तो आपकी सर्चार्ज अमाउंट प्रदर्शित ही नहीं होगी आप जो मूल अमाउंट है जो इनर्जी चार्जिस ह हमारी सबिस्टेशन पर हमारे इस विदा सेंटर्स पर या गाउं में अगर आप हैं तो आप वहाँ पर जो कोटेदारों के पास में पौश मसीन है उसके माध्यम से भी बिल कलेक्शन होता है जो CSC के सेंटर्स हैं Common Service Centers उन पर भी बिल कलेक्शन होता है इसके अलावा बहुत बिल जमा कराएंगे और उसकी रसीद ले लेंगे उसके बाद जो आपका अधिवार लगा हुआ है या सरचार्ज लगा हुआ है वो आटोमेटिकली माफ हो जाएगा to the extent जो इसकी में प्रोवाइड़ है तो अगर आप भी उन लोगों में से एक हैं जिनका कुछ बिजली का बिल बकाया है तो सरचार्ज को 100% तक माफ करवा सकते हैं आप 20 नवेंबर तक का समय आपके पास उससे पहले अपना बकाया आप जरूर पे करें और सरचार्ज में छूट पाएं बने रहे हैं मयंग के साथ सुनते रहे रेडियो सिटी